ये देखिए गाइस, आज की हमारी नई यम्मी टेस्टी डिलीशियस रेसिपी जो कि हमने बनाए हैं। बहुत अच्छे, इनको आप बटाटा बड़ा भी बोल सकते हैं, बहुत यम्मी टेस्टी। तो चलिए देखते हैं कैसे बनी है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं aloo ki tikki, जो कि बिल्कुल मार्केट स्टाइल बनाएंगे और बच्चों को भी बहुत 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 पसंद आने वाली। तो चलिए देखते हैं कि कैसे बनानी है। ये हमारी आलू जो कि हमने ग्रेट करके रखा हुआ है, और ये है धनिया, ये हरा मिर्च। मिर्च हमने एक ही लिया हुआ है क्योंकि हम बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा तीखा नहीं बनाएंगे। आप मिर्च अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं क्योंकि और भी हम मिर्चें ऐड करेंगे जगह पर मसाले। तो ये हमने कुछ मटर ले ली हैं जिनको हम छील लेंगे और इनके मटर के दाने निकाल लेंगे। तो चलिए देखते हैं, तब तक हम पहले बनाते हैं बैटर। ये देखिए हमने ले लिया एक कटोरी बेसन और एक कटोरी पानी। तो इसको हम थोड़ा थोड़ा डाल करके हम लंग्स फ्री बैटर बनाएंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस, बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है, हमको थोड़ा थोड़ा डालना है क्योंकि एकदम से पानी डाल देंगे तो लंग्स फ्री नहीं बनेगा, लंग्स आ जाएंगे। तो इस वजह से तो देखिए बैटर हमारा बन के तैयार है। अब इसमें फ्लेवरफुल मसाले यूज़ करेंगे, हल्दी पाउडर रंग के लिए, ये एक लाल कश्मीरी मिर्च पाउडर और ये धनिया पाउडर, ये है हींग और ये स्वाद अनुसार नमक। देखिए कश्मीरी मिर्च डालने से इसका कलर बहुत अच्छा हो जाएगा। ये देखिए चावल का आटा, जो कि नॉर्मल जो हम स्पून खाते हैं, जो खाने में यूज़ करते हैं, वही चार स्पून हमने लिया है। तो इसको भी मिक्स कर लेंगे। चावल का आटा डालने से ये क्रिस्पी बनेंगे। तो ये चलिए तब तक हम बनाते हैं फिलिंग अंदर की। तो ये हमने डाला है तीन से चार स्पून ऑयल, इसको कर लेंगे। अब इसमें हमने देखिए हाफ टेबल स्पून ज़ीरा, ये सूखे मसाले, हींग, हरी मिर्च और धनिया पाउडर, हल्दी कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि कश्मीरी लाल मिर्च होती है वो तीखी नहीं होती है। ये हमने साधारण मिर्च भी डाल दी है रेड वाली। इसको चलाते हुए हम भून लेंगे सूखा ड्राई, मगर फ्लेम बिल्कुल धीमी करेंगे। ये हमने डाल ली अपनी कैरेट यानी गाजर चॉप की हुई, मटर, देखिए आप चॉप करी हुई भी गाजर डाल सकते हैं और कद्दूकस करी हुई भी। अब ये हम नमक डालेंगे थोड़ा सा, जिससे कि मटर और गाजर हमारी कुक हो जाए अच्छे से। ये हमने दो स्पून के करीब पानी ऐड किया हुआ है, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे क्योंकि हमें फिलिंग जो है उसको ड्राई रखना है। बस पानी इतना डालेंगे कि मसाले ना जलें और मटर हमारी कुक हो जाए।
तो ये देखिए हमारे मसाले भी कुक हो गए हैं और मटर भी इस तरह से एक फोड़ कर देख लेंगे। देखिए मटर हमारी फूट जा रही है, तो इसका मतलब कि हमारी मटर कुक हो चुकी है। तो इसमें हम डालेंगे आलू का बैटर, जो आलू कद्दूकस करके रखा था, इसको करेंगे मिक्स और इसमें डालेंगे हरी धनिया। देखिए आप चाट मसाला वगैरह डाल सकते हैं, हमने नहीं डाला है क्योंकि हमने ऐसे ही बनाया हुआ है। ये देखिए स्वाद के अनुसार नमक, नमक याद रखें कि आपने गाजर और मटर में भी डाला हुआ है। और ये देखिए एक मसाला हम ऐड करेंगे, यह है हमारा गरम मसाला। बस इसको हम ऐड करने के बाद मिक्स कर देंगे। और देखिए इसका बैट, इसका जो फ्लेवर है ना इतना अच्छा आएगा कि आप देखते ही रह जाएंगे। ये देखिए कलर में कितना अच्छा लग रहा है कि खाने का बिल्कुल मन कर रहा है, ऐसे ही स्टफिंग ही खाली खा लें। देखिए हमने इसलिए इसमें चाट मसाला नहीं डाला है क्योंकि हम सर्व करेंगे इसको टमाटो सॉस या चिली सॉस के साथ, तो वो तो वैसे ही खट्टा होता है। आप अगर डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमने छोटी सी बॉल ले ली और इस तरह से टिक्कियाँ बना करके रख ली हैं। तो ये देखिए सारी टिक्कियाँ बनकर तैयार हैं। अपना बैटर देख लेते हैं। तो ये देखिए अभी हमें थिक लग रहा है, तो इसमें हम दो से तीन स्पून के करीब पानी और ऐड करेंगे। फिर इसकी कंसिस्टेंसी देखेंगे कि हमें कैसी चाहिए। तो ये देखिए रनिंग कंसिस्टेंसी चाहिए, जैसे कि देखिए हम अपना बैटर इसमें डाल रहे हैं तो ये मर्ज हो जा रहा है, एकदम से मिल जा रहा है। तो बस हमें ऐसी ही चाहिए। तो ये देखिए हमने तवा चढ़ा लिया है अपना, इस पर हम लगाएंगे ऑयल। ओ लाइट चली गई, तो चलिए हम अपना इंडेक्स पर बना लेते हैं। देखिए हम ऐसे डिप करेंगे एक टिक्की को और इस तरह से एक स्पून की सहायता से हम अपने फ्लेम यानी तवा पर रख देंगे। ये देखिए फ्लेम को बिल्कुल नॉर्मल रखना है, बहुत हाई नहीं रखना है, वरना हमारी टिक्की जल जाएगी, अंदर से कुक नहीं होगी। वैसे तो हमारी फीलिंग कुक है, पकी हुई है, अच्छी है, बट हमें हमारे जो हमने बेसन लिया हुआ है वो भी कुक हो जाए और क्रिस्पी बने वो, इस वजह से हमको धीमी आंच पर पकाना है। इसको गाइस आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। डीप फ्राई करेंगे तो क्योंकि ये बटाटा बड़े की तरह है, उसी तरह से बना रहे हैं, तो इसको आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। बस उसका शेप थोड़ा सा आप गोल दे दीजिए, जैसे कि नींबू के आकार का। ये हमने टिक्की के आकार का दिया है। तो देखिए इस तरह से उलटते पलटते हम इसको क्रिस्पी सेंक लेंगे आराम से।
तो ये देख सकते हैं कितना क्रिस्पी है देखने में ही। और गाइस आप सबको मालूम है कि चावल का आटा जिस चीज़ में डाल दो वो क्रिस्पी हो जाता है। तो इसमें तो चावल का आटा पड़ा है तो ये तो ऑलरेडी क्रिस्पी होगा। तो क्योंकि ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है, क्योंकि ये हमारा aloo ki tikki से मतलब आलू से बना हुआ है तो आलू से बनी हुई चीज़ें बच्चों को बहुत पसंद आती हैं। तो देखिए हमने इस टिक्की को साइड में कर दिया है और ऑयल थोड़ा सा डालकर इस पर हम दूसरी टिक्की को फिर से उसी तरह से हम रख देंगे। आप छोड़ कर मत जाइएगा क्योंकि दूसरा तरीका भी हम बताएंगे। अगर आपको इस ये थोड़ा सा दिक्कत करे तो आप दूसरे तरीके से भी बना सकते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे से अब सारी बना लेंगे और साइड में रखते जाएंगे। ये देखिए सारी हमने साइड में रख ली हैं और ये देखिए क्रिस्पी हो, जब तक सिकेंगी सारी सिक चुकी हैं और क्रिस्पी भी हो चुकी हैं। तो ये देखिए अब हम दूसरा तरीका अपना बताएंगे। तो ये देखिए तो इस तरह से हमने डाल दिया है थोड़ा सा ऑयल और एक लैडल भर करके हम ले लेंगे अपना बेसन का बैटर, इस पर डाल दिया। अब देखिए ये पूरा राउंड हो चुका है। तो इस पर हम क्या करेंगे, एक टिक्की लेंगे जिसको हम ऐसे प्रेस करते हुए इसको हम थोड़ा सा फैला लेंगे कि जितना बड़ा हमारा बैटर है फैला है जितने तवे में उतना ही बड़े हम टिक्की कर लेंगे और इसको हम धीरे से इसके ऊपर प्लेस कर देंगे। तो ये देख सकते हैं प्लेस हो गया है। अब इसके ऊपर से हम थोड़ा सा और बैटर लेंगे और पूरी टिक्की को कवर कर देंगे। तो इस तरह से बनाना भी बहुत इजी है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, चाहे इस तरह से बनाएं चाहे उस तरह से बनाएं। इस तरह से आप बनाएंगे तो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा क्योंकि आप बड़ा कर सकते हैं थोड़ा सा। और उस तरह से अगर जैसे मैं फर्स्ट टाइम बनाना बताया है उस टाइप से आप बनाएंगे तो वो थोड़ा सा छोटा रहेगा, क्योंकि राउंड जितना बड़ा होगा बस उतना ही बड़ा होगा। और इसको हम टिक्की को फैला सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको भी पलटते हुए सेक लेंगे। और आप एक चीज़ और देख सकते हैं गाइस कि बिल्कुल आयरन का तवा है लेकिन हमें दिक्कत बिल्कुल भी नहीं हो रही है। और अगर इधर उधर से ये लग जा रहा तो आप पेपर लीजिए और पोंछ दीजिए, बस कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इस तरह से हम सारे की सारी टिक्कियाँ बना करके तैयार करेंगे। ये देख सकते हैं कितनी बढ़िया जाली आई हुई है, इतना अच्छे से ये कुक हुआ है। और थोड़ा सा ऑयल डाल दो और बस कुक कर लीजिए। तो इसी तरह से हम उलटते पलटते इसको क्रिस्पी कर लेंगे।
और हमारी सारी टिक्कियाँ इसी तरह से बनकर तैयार हो गई हैं। ये देख सकते हैं गाइस, अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो please like, subscribe and share ज़रूर करिएगा। तो देखिए हम इसको कट करके भी दिखाएंगे आपको, क्योंकि इसकी फीलिंग्स वगैरह हम दिखाएंगे। तो ये देखिए पहले जो हमने बनाई थी उनको हम कट करके दिखा रहे हैं। इसमें थोड़ा सा बेसन कम लगता है और ये सॉफ्ट जल्दी हो जाती हैं। ये देखिए इसमें आलू की स्टफिंग ज़्यादा दिख रही होगी और बेसन कम, तो आप देख सकते हैं। और जो दूसरी साइड से दूसरा हमने बनाया है, इसको आप तवा केक या पैन केक बना कह सकते हैं, क्योंकि अगर पैन में बनाए तो पैन केक, तवा पे बनाए तो तवा केक। तो इसे देखिए इसमें थोड़ा सा बैटर ज़्यादा लगता है क्योंकि हम लैडल भर कर डालते हैं, इसलिए देखिए इसकी भी फीलिंग आप देख सकते हैं, क्योंकि इसकी फीलिंग बिल्कुल अलग-अलग दिख रही है और मटर वगैरह कितने अच्छे से दिख रही है। तो प्लीज़ अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। और मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.